हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं यूपी पुलिस रेडियो ऑपरेटर की कट ऑफ के बारे में। रेडियो ऑपरेटर कट ऑफ कितनी जा सकती है और कितने फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। बच्चे, जैसे कि आप सभी को पता है, दो दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो बनाकर असिस्टेंट ऑपरेटर की कट ऑफ के बारे में बताया था। उसमें कुछ बच्चों के डाउट थे, तो उन डाउटों को बहुत अच्छे से क्लियर करने का प्रयास करूंगा। और कुछ बच्चों का कहना था, सर Head Operator और वर्कशॉप स्टाफ की भी कट ऑफ बता दीजिए। तो आज बच्चे मैं इस वीडियो में तीनों ही कट ऑफ बहुत अच्छे से क्लियर करने वाला हूं। और आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा बच्चे, उसको आपको ध्यान से सुनना है, ठीक है। उस बात को आपको जरूर मानना है, क्योंकि अगर आपकी वजह से किसी को नौकरी मिल रही है तो बच्चे इससे अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता। तो इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है। अगर आपका कोई भी डाउट है तो बच्चे डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दिया हुआ है, उस पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक। जो बच्चे मुझे पहले से जानते हैं वो बहुत अच्छे से मेरे बारे में जानते होंगे, क्योंकि मैं जितने भी कट ऑफ की वीडियो बनाता हूँ लगभग बच्चे आपने देखा होगा सभी लगभग उसी के आसपास कट ऑफ रहती है, ठीक है। आपने जितने मेरे एसएससी जीडी की, दिल्ली पुलिस की जितनी भी वीडियो देखी होंगी कट ऑफ की, सभी लगभग जितनी मैंने बताई है आप अब भी जाकर देख सकते हैं, कोई भी सर्च कर सकते हैं वीडियो को, उसी के आसपास कट ऑफ रही होगी। और मुझे पूर्ण विश्वास है जितनी मैं कट ऑफ बताने वाला हूँ इससे बच्चे इसी के आसपास आपकी कट ऑफ घूमती हुई नजर आएगी, ठीक है। आपने देखा होगा दिल्ली पुलिस में, हाँ थोड़ा मैं कह सकता हूँ मैं फेल हुआ था, पर कुछ भी फेल उसमें आप नहीं कह सकते। आप वीडियो को अच्छे से सुनेंगे तो मैंने जनरल की कट ऑफ जो बताई थी बच्चे बहत्तर से चौहत्तर के बीच बताई थी, ठीक है। जनरल की कट ऑफ ध्यान से सुनना, अगर आप उस वीडियो को जाकर देखेंगे तो मैंने क्या कहा था, बहत्तर से चौहत्तर के बीच अगर आपके मार्क्स हैं तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। मैंने ये कहा था आपको नौकरी मिल जाएगी, क्योंकि मैंने ये सोचकर कहा था अगर आपकी कट ऑफ फिजिकल के लिए पैंसठ या छियासठ जाती है तो आपकी जो कट ऑफ, क्योंकि फिजिकल के बाद बच्चे कट ऑफ बढ़ती है, ठीक है। बट इन्होंने इस बार चला के दिखाई, फिजिकल के लिए बच्चों को टाइम नहीं दिया, समय नहीं दिया, तो जितने फिजिकल के लिए जिसका नंबर आ गया उसी का फाइनल सिलेक्शन हो गया, ठीक है। जबकि मैंने इतने पर क्या कहा था, आप देखेंगे ध्यान से सुनना मेरी वीडियो को, मैंने कहा था फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, नौकरी मिल जाएगी, मैंने ये कहा था, ठीक है। तो बच्चे इसमें भी मैं गलत नहीं हूँ। अब चलते हैं बच्चे इसकी कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं। बच्चे सबसे पहले हम बात करेंगे यूपी पुलिस Head Operator की कट ऑफ के बारे में, ठीक है। क्योंकि सबसे कम कंपटीशन बच्चे इसी में है, जो बच्चा पढ़ने वाला है वो आसानी से Head Operator में सिलेक्शन ले जाएगा, ठीक है। आपको जो बच्चे मैं कट ऑफ बताने के लिए जा रहा हूँ वो पहले ही आपको क्लियर कर देता हूँ। जो मैं कट ऑफ बताऊंगा, अगर ये भर्ती बिल्कुल साफ होती है, मतलब इसमें चोर शामिल नहीं होते हैं, चोर मतलब आप समझ रहे हो ना, जैसे यूपी पुलिस कांस्टेबल में चोर शामिल हो गए थे तो उसकी परीक्षा रद्द करा दी, अगर इसमें चोर शामिल नहीं हुए तो जो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ आप स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं, इसी के आसपास आपको कट ऑफ देखने को मिलने वाली है, ठीक है। आप सभी को पता है इसमें जो वैकेंसी है बच्चे वो कितनी है, 936 वैकेंसी। अब सर फिजिकल के लिए कितने बच्चे लिए जाएंगे, तो आप सभी को पता है जो यूपी पुलिस कांस्टेबल में लिए जाते हैं वो ढाई गुना बच्चे लिए जाते हैं फिजिकल के लिए, ठीक है, वैकेंसी का ढाई गुना। और आपने यूपीएसआई में देखा होगा 2021 वाली जो वैकेंसी थी उसमें साढ़े तीन गुना बच्चे लिए गए थे। तो ये तो क्लियर है, या तो ढाई गुना या साढ़े तीन गुना बच्चे लिए जाने वाले हैं। मैं इनका बीच का मान लेता हूँ, तीन गुना बच्चे फिजिकल के लिए बुलाते हैं, तो तीन गुना कितना हो जाता है, आप कहेंगे सर ये बच्चों को बुलाएंगे 2808 बच्चों को फिजिकल के लिए, लगभग 3000 बच्चों को ये फिजिकल के लिए बुलाने वाले हैं। पर फाइनल सेलेक्ट कितने होंगे, 936 बच्चे। 936 अगर इतने बुलाए ना तो इसमें बच्चे आप देखेंगे फाइनल कट ऑफ इसकी ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, इसकी कट ऑफ फाइनल ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, क्योंकि इसमें डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में बहुत बच्चे निकलेंगे और फिजिकल में काफ़ी बच्चे निकलने वाले हैं। तो आप देखेंगे फाइनल जो बचेंगे 2800 अगर 8 को बुलाया इन्होंने तो फाइनल जो बचेंगे वो हज़ार बारह सौ के आसपास ही बचेंगे रनिंग वनिंग में, और जो इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है उसमें बहुत ज़्यादा बच्चे निकलने वाले हैं। तो जो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ अगर आप इसके आसपास हैं तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। बच्चे अगर आप जनरल से हैं, ठीक है, और आपके 115 क्वेश्चन से 120 क्वेश्चन के बीच, ठीक है, 115 क्वेश्चन से 120 क्वेश्चन के बीच, जिसके 120 क्वेश्चन है तो उसको तो कोई रोकने वाला नहीं है बच्चे। आपको क्लियर कर देता हूँ, आप बिल्कुल सेफ हैं, अपना फिजिकल अच्छे से करिए, 120 क्वेश्चन पर आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब सर 115 क्वेश्चन है, क्या होगा ये नहीं होगा, बच्चे आपके भी बहुत अच्छे चांस हैं, बहुत अच्छे चांस हैं। 115 क्वेश्चन वाला भी बहुत अच्छा बच्चा है, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी कंपटीशन इतना हाई नहीं है, क्योंकि बच्चों के इतने नंबर आए नहीं है, पेपर भी ठीक ठाक था, और ऊपर से बच्चे फॉर्म भी आप देखेंगे पचास हज़ार के आसपास बच्चों ने एग्जाम दिया होगा, ठीक है। तो इतना नंबर लाना आसान काम नहीं है। अगर 115 क्वेश्चन भी हैं तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं जहां तक मुझे लगता है, बट 120 वाला बिल्कुल सेफ है। क्लियर। ये मेल की कट ऑफ है और फीमेल बच्चे इसमें से आप 3 से 4 क्वेश्चन फीमेल कम कर सकती हैं, फीमेल इनसे 3 से 4 क्वेश्चन कम करके अपनी कट ऑफ मा-, मान सकती हैं। क्लियर। अब ओबीसी और ईडब्ल्यूएस दोनों की मैं एक ही साथ बता देता हूं, क्योंकि इसमें इतना अंतर रहता नहीं है, एक दो क्वेश्चन आगे पीछे होने वाला है और वो मैं 5 क्वेश्चन का अंतर वैसे ही रख रहा हूं। तो आप 112 क्वेश्चन से 116 क्वेश्चन के बीच जिसके ठीक है वो ओबीसी में फाइनल सेलेक्ट हो जाएगा। जिसके 116 है वो तो फाइनल सेलेक्ट है, उसको कोई दिक्कत नहीं है। 116 क्वेश्चन वाले को ओबीसी में कोई नहीं रोक रहा, आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। बच्चे फिर कहता हूँ 112 क्वेश्चन वाले के भी पूरे पूरे चांस है फाइनल सिलेक्शन हो जाए, बट 116 वाले को मैं श्योर कह सकता हूँ 116 वाले का सिलेक्शन जहाँ तक मुझे अंदाजा जितना मैंने एनालाइज किया है 116 क्वेश्चन वाले का आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। क्लियर है? अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दिया हुआ है उस पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। क्लियर बच्चे, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब एससी में अगर हम देखें तो एससी में जिस बच्चे के 108 क्वेश्चन से 112 क्वेश्चन के बीच हैं, 108 से 112 क्वेश्चन के बीच हैं, तो जहाँ तक मुझे लगता है जिसके 112 क्वेश्चन है तो उसका तो फाइनल हो जाना चाहिए, जहाँ तक मेरा अनुमान है। ठीक है, 112 क्वेश्चन पर बच्चे का सिलेक्शन हो जाएगा एससी में। 108 वाले का फिर वही कहूँगा, चांस पूरे हैं, बिल्कुल नकार नहीं सकते। 108 क्वेश्चन वाले के भी अच्छे चांस हैं। ठीक है, हो सकता है फिजिकल के लिए बुला लिया तो फिजिकल के बाद इतनी कट ऑफ बढ़नी नहीं है, आप सभी को पता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत बच्चे इसमें बाहर होने वाले हैं और फिजिकल में भी बाहर होंगे। अब एसटी की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे तो बच्चे जिसके 98 से, क्योंकि एसटी कट ऑफ बच्चे इतनी ही रहेगी 102 क्वेश्चन के आसपास। ठीक है, 98 से 102 क्वेश्चन के बीच जिस बच्चे की ठीक है, जिसकी 102 है उसका तो फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। क्लियर? अब ये कट ऑफ बच्चे मैंने आपको बता दी है, जिनके इनके बीच हैं तो उस बच्चे के मतलब ये मान सकते हैं 115 से 120 क्वेश्चन जनरल में जिसके हैं तो मेरे अकॉर्डिंग हो जाना चाहिए, आराम से हो जाएगा। आप फिजिकल अपना अच्छे से करते रहिए। और गर्ल्स की कट ऑफ बच्चे, फीमेल की कट ऑफ इनसे 3 से 4 क्वेश्चन आप कम करके अपनी कट ऑफ फीमेल मान सकती हैं। ये बच्चे Head Operator की कट ऑफ आपकी हो गई है। आज स्क्रीनशॉट लेकर आप रख सकते हैं, जिस दिन आपका रिजल्ट आएगा, जहां तक मुझे लगता है इसका रिजल्ट मार्च में आ जाना चाहिए, मार्च के अंत तक इसका रिजल्ट आ जाना चाहिए। ठीक है, तो आप जब देखेंगे तो आपकी कट ऑफ इसी के अकॉर्डिंग आने वाली है। फिर कहता हूँ चोर अगर शामिल नहीं हुए तो नेक्स्ट बच्चे हम देखेंगे यूपी Police Assistant Operator की, जो मैं पहले भी बता चुका हूँ। ठीक है, इसकी कट ऑफ मैं पहली वीडियो में बता चुका हूँ, फिर एक बार और बता देता हूँ। असिस्टेंट ऑपरेटर के बच्चे मैं आपको बता चुका हूँ कितनी वैकेंसी है इसमें, 1374 वैकेंसी है। कितना बच्चा लिया जाना है मैं मान लेता हूँ 3 गुना बच्चा इसमें भी मान लेता हूँ, तो आपके लगभग इकतालीस सौ, कितने इकतालीस सौ बाईस बच्चे बुलाएंगे फिजिकल के लिए। हो सकता है 4500 बुला लें, 5000 बुला लें। ठीक है, कम से कम मैं मानता हूँ 4122 बच्चे तो ये बुलाएंगे।
अब इकतालीस सौ बाईस बच्चे अगर बुलाएंगे बच्चे तो फिजिकल इतना टफ नहीं है, और वेरिफिकेशन में भी इसमें ज़्यादा बच्चे बाहर नहीं होंगे, जहाँ तक मुझे लगता है उन्हीं बच्चों ने भरा जिसके बाद फिजिक्स और मैथ था, ठीक है। अगर मैं जनरल की कट ऑफ की बात करूं Assistant Operator की, तो मैंने आपको बताया था, आप बहुत अच्छे से जानते हैं, 125 क्वेश्चन से 130 क्वेश्चन के बीच जिस बच्चे की ठीक है, आपको पता दो दिन पहले मैंने वीडियो बनाकर ये कट ऑफ आपको बता दी थी, ठीक है। मैं किसी की कॉपी नहीं करता, जो बच्चे मुझे पहले से फॉलो करते हैं, तीन साल से दो साल से फॉलो करते हैं, तो उनको बहुत अच्छे से पता है मैं कभी किसी की कॉपी नहीं करता हूँ, ठीक है। ना मैं किसी से कोई गूगल डाटा लेता, मैं अपने अनुभव के आधार पर आपको कट ऑफ बताता हूँ। जिसके इसके बीच ठीक है तो आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। और 130 वाला तो मेरे अकॉर्डिंग बिल्कुल सेफ है, अगर इसमें चोर शामिल नहीं होते तो 130 वाला Assistant Operator बन गया है मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। बस आप फिजिकल अच्छे से कर देना। क्या सर 125 वाले का नहीं होगा? 125 वाले के भी चांस है, क्योंकि आप सभी को पता है बच्चे 16 शिफ्टों में ये पेपर हुआ है और शिफ्ट आगे पीछे हुई हैं, और इसमें नॉर्मलाइजेशन जो होगा, अगर शिफ्ट प्यारे बच्चे सब्जेक्ट वाइज होता है, ठीक है, जहाँ तक मुझे लगता है यूपीएसआई में जैसे हुआ था सब्जेक्ट वाइज होगा, तो आपके नंबर हो सकता है आपको 10 से 15 नंबर का आगे पीछे आपको देखने को मिल जाए। तो 125 वाले के हो सकता है बढ़ जाएं, पूरे पूरे चांस से सिलेक्शन हो जाए। अगर आपका नसीब अच्छा हुआ तो हो सकता है 125 वाले का भी फाइनल सिलेक्शन हो जाए, नकार नहीं सकते। आप अपना फिजिकल करते रहिए, जो 125 से 130 के बीच है तो आप फिजिकल करते रहिए, ठीक है। और पढ़ाई बिल्कुल नहीं छोड़ देनी, पहले ही क्लियर कर देता हूँ। अगर आपने यूपी पुलिस का या अदर कोई भी फॉर्म है, चाहे आपके 130 क्वेश्चन ठीक हैं, फिर बच्चे जब तक फाइनल सेलेक्ट ना हो जाए, जब तक ज्वाइनिंग नहीं मिल जाए, तब तक पढ़ाई नहीं छोड़नी है, क्योंकि अगर हम पढ़ाई छोड़ देते हैं तो हम चीज़ों को भूल जाते हैं। तो इसलिए फाइनल सिलेक्शन जब तक नहीं हो जाए तब तक पढ़ाई नहीं छोड़नी है, तो अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहें। और जो इनसे नीचे हैं तो वो तो बहुत अच्छे से अपनी पढ़ाई करते रहें, क्योंकि यूपी पुलिस का एग्जाम बच्चे उसको आपको नहीं जाने देना अगर आपको नौकरी लेनी है तो। अब बात करेंगे ओबीसी की बच्चे, तो ओबीसी में और ईडब्ल्यूएस दोनों को ही मैं काउंट कर लेता हूं बच्चे। मैंने आपको बताया था 120 क्वेश्चन से 125 क्वेश्चन, 120 से 125 क्वेश्चन जिस बच्चे के ठीक हैं, 125 जिसके ठीक हैं, तो जहां तक मुझे लगता है ओबीसी में उस बच्चे को नौकरी मिल जाएगी, वो बच्चा ऑपरेटर बन जाएगा, ठीक है। फिर वही बात, 120 वाले को भी आप नकार नहीं सकते, अच्छा स्कोर है। अगर नॉर्मलाइजेशन में इस बच्चे को थोड़ा अच्छा फायदा हो जाता तो हो सकता है ये भी फाइनल सिलेक्शन ले जाए। अब एससी में बात करेंगे, एससी में बच्चे 115 क्वेश्चन से 119 क्वेश्चन, फिर वही कहूँगा 119 क्वेश्चन वाला एससी वाला बच्चा बिल्कुल सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है, पर 115 क्वेश्चन वाले को भी आप नकार नहीं सकते, इसके भी प्रबल चांस है कि इसका सिलेक्शन हो जाए। अब नॉर्मलाइजेशन डिपेंड करेगा आपको कैसे कैसे नॉर्मलाइजेशन होता है, क्लियर। बट जिसके 119 है उसका बिल्कुल श्योर है हो जाएगा। एसटी में बात करेंगे तो जिसके 105 क्वेश्चन से 109 क्वेश्चन के बीच ठीक है बच्चे, 105 क्वेश्चन से 109 क्वेश्चन के बीच हैं, तो जहाँ तक मुझे लगता है उस बच्चे का 109 वाले का तो बिल्कुल सेफ है, 109 वाला बिल्कुल सेफ है एसटी में। बट 105 वाले को वही बात कहूँगा नकार नहीं सकते, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन बहुत डिपेंड करेगा किस तरीके से होता है। हो सकता है किसी बच्चे घटने वाला अगर इन्होंने नॉर्मलाइजेशन रखा तो किसी बच्चे के घट भी जाएं, जो होता हुआ आया यूपी पुलिस में भी और बच्चे यूपीएसआई में भी आपने देखा होगा। क्लियर है? तो अगर आपके स्कोर इतना है तो जहाँ तक मुझे लगता है आपका सिलेक्शन हो जाना चाहिए, अगर इसमें चोर शामिल नहीं होते हैं तो। क्लियर है बच्चे? स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, आप देखेंगे कट ऑफ इसी के आसपास रहने वाली है। और जो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा था बच्चे, वो आपसे एक रिक्वेस्ट ये कर रहा हूँ, जैसे बच्चे Head Operator है और Assistant Operator है, आप देखेंगे जिसने Head Operator का फॉर्म भरा है, क्योंकि Head Operator का फॉर्म वही भरेगा जो बीटेक, जो बच्चे बीटेक भी कर रखा है, तो उसने, क्योंकि मैथ तो होगा इसके पास ट्वेल्थ में ज़रूर, तो उसने Assistant Operator का फॉर्म भी ज़रूर भरा है। क्लियर है? तो ये देखें जो बच्चे इसमें टॉपर रहा है, जिस बच्चे के यहाँ पर 125 क्वेश्चन है, तो आप देखेंगे यहाँ पर 126 ही क्वेश्चन होंगे, इससे ज़्यादा ही होंगे। ठीक है, तो वो उसका यहाँ पे भी नंबर है और यहाँ पर भी नंबर है, तो फिजिकल के लिए तो उसको दोनों कॉल आएंगी, Assistant Operator में भी उसको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और इसमें भी। तो आपसे यही कहूँगा बच्चे, अगर आप Head Operator वाले बच्चे हैं तो आपकी जॉब इनसे अच्छी है Assistant Operator वालों से, तो आप अपनी ज्वाइन करिए, एक सीट इसमें Assistant Operator वालों की मत मारना तुम, कभी उसमें भी फिजिकल के लिए जाओ और इसमें भी, बच्चे आपका श्योर हो जाएगा, आप परेशान ना हो। तो इसलिए उनकी सीट मत खा लेना, एक आध बेचारे गरीब बच्चे को नौकरी मिल जाएगी Assistant Operator में, क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है ये 936 जो सिलेक्ट होने वाले हैं इनमें से कम से कम 900 बच्चों ने Assistant Operator का फॉर्म भी भरा और इसमें भी अच्छे नंबर है उनके। तो इतनी ये वाली रिक्वेस्ट करूंगा, बस इनकी सीट मत खा लेना तुम, कभी दोनों जगह हाथ मारो, क्योंकि बाद में जो है ये दोबारा मेरिट नहीं लगाने वाले। अगर इन्हें Assistant Operator में 1100 बच्चे मिले ना फाइनल में और तुमने ज्वाइन नहीं करा तो 1100 ही लेंगे बस, फिर दोबारा मेरिट नहीं लगाएंगे कि हमें 1374 वैकेंसी पूरी करनी है। तो बस इतनी सी रिक्वेस्ट है आपसे, आपका नंबर अगर Head Operator में और Assistant Operator दोनों में आ जाए तो अपनी Head Operator को ज्वाइन कर लेना तुम।
क्लियर है बच्चे? और ऐसे ही वर्कशॉप में हो सकता है कुछ बच्चे, तो आपसे कहूँगा एक को ज्वाइन करना, दूसरे की रेड़ मत मारना आप। क्लियर है? अब आगे चलेंगे बच्चे, इसका क्लियर हो गया। अब देखेंगे वर्कशॉप स्टाफ के बारे में, जिसकी कट ऑफ मुझे बताते हुए वैसे ही डर लग रहा है क्योंकि इसमें वैकेंसी 120 है और अगर इसमें चोर भी शामिल हो गए तो 120 का भी चोर ना ले जाएं तो फिर मेरिट कहाँ रहेगी। पर मैं जो कट ऑफ बताऊंगा बच्चे वो ये मानकर बताऊंगा कि भर्ती बिल्कुल सेफ, मतलब जो मेहनत करने वाले बच्चे हैं अगर उन्हीं को मिलती है तो कितनी कट ऑफ रह सकती है। 120 वैकेंसी मैं तीन गुना मान लेता हूं तो बच्चे कितने हो जाएंगे, कितने वैकें कितने बच्चे बुलाए जाएंगे? आप कहेंगे सर 360 बच्चे ये फिजिकल के लिए बुलाने वाले हैं। क्लियर है? बिल्कुल ठीक है। अगर ये बिल्कुल साफ भर्ती करते हैं ना, चोरों को शामिल नहीं करते, जैसे आपने देखा होगा यूपी पुलिस का हाल और आपने आर ओ ए आर ओ का हाल देखा होगा, इसमें ऑनलाइन पेपर हाँ, तो इसमें इतना क्योंकि कम बच्चे होते हैं तो इतना कुछ होता नहीं है, और यूपी पुलिस में भी नहीं होता अगर एक दो बड़े टीचर सामने नहीं आते तो। अब यहाँ पर देखेंगे जनरल की कट ऑफ बच्चे इसकी कितनी रह सकती है, तो इसकी कट ऑफ अच्छी खासी रहेगी, आप मान के चल सकते हैं 130 से, डरना मत देखकर, 130 से 135 क्वेश्चन, जिसका 135 क्वेश्चन है क्योंकि वैकेंसी केवल 120 है, जिसके 135 क्वेश्चन है वो तो बिल्कुल सेफ है, जहाँ तक मुझे लगता है हो जाना चाहिए उस बच्चे का सिलेक्शन अगर साफ भर्ती होती है तब। पर 130 वाला भी अपने आप को मान सकता है कि मेरे पूरे चांसेस 60 से 70% चांस है कि मेरा हो जाए, ठीक है। पर जहाँ तक अगर सेफ भर्ती होती है तो 135 वाला जहाँ तक 99% मुझे लगता है सिलेक्शन ले जाएगा वर्कशॉप स्टाफ में। उसी तरीके से आप बच्चे ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले मान सकते हैं 125 से 130 क्वेश्चन के बीच, 125 से 130 क्वेश्चन के बीच आप मान सकते हैं 130 क्वेश्चन वाला जहां तक मुझे लगता है ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वाला फाइनल सेलेक्ट हो जाएगा। इसी तरीके से एससी की कट ऑफ आप देखेंगे 122 क्वेश्चन से 126 क्वेश्चन के बीच अगर आपके बन रहे हैं, 126 बन रहे हैं वर्कशॉप स्टाफ में, तो आपका सिलेक्शन हो जाना चाहिए। एसटी की बारे में आपको पता है वैकेंसी पता नहीं दो दो तीन वैकेंसी शायद हैं, ठीक है। तो एसटी कट ऑफ भी और इतना बच्चे ये पढ़ते भी नहीं है, तो 110 क्वेश्चन से 115 क्वेश्चन अगर आपके ठीक हैं एसटी में तो वर्कशॉप स्टाफ एक सौ पंद्रह है तो वर्कशॉप स्टाफ में आप जा सकते हैं, आराम से हो जाएगा आपका सिलेक्शन अगर बिल्कुल साफ भर्ती होती है तब। तो बच्चे मैंने तीनों की कट ऑफ बताई है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और बच्चे बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूँ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, आपको कट ऑफ लगी है मेरी कि हाँ इतनी जा सकती है, एनालाइज अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दिया हुआ है, उस पर आप मुझसे बात कर सकते हैं अगर आपको कोई भी डाउट है। और आपको फिर एक बार क्लियर कर देता हूँ, फीमेल मुझको कमेंट करती रहती हैं सर हमारी कट ऑफ नहीं बताई, तो फीमेल भी क्योंकि इतनी वैकेंसी है नहीं, तो आप तीन से चार क्वेश्चन हर इसमें यूपी पुलिस असिस्टेंट में, हेड में और वर्कशॉप में तीन से चार क्वेश्चन आप अपने आप को कम कर लीजिए, उसी के आसपास आपकी कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। तो अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।